से वहाँ पे खूनी हिंसा का दौर चल रहा। सियासती उसमें हर एक उसमें खून की होली खेली जाती। जितना पूरे मतलब जितने जितने भी अपने लोकतंत्र की एक तरफ हमारा देश लोकतांत्रिक है, परंतु बंगाल में आकर के लोकतंत्र की हत्या हो रही है। सिर्फ एक अकेला व्यक्ति अधीर रंजन चौधरी विरोध कर रहा। कांग्रेस के ऊपर से आदेश है, Rahul गांधी उनसे बात नहीं कर रहे हैं, जैसे हेमंत बिस्वा शर्मा से। वो बेचारा परेशान लगातार इन लोगों के कांटेक्ट में है। देखिए पोजीशन ये है, तिहत्तर हज़ार आठ सौ सत्तासी सीट जो हैं, दो लाख से ज़्यादा उम्मीदवार खड़े थे, जिसमें अभी की करंट जो पोजीशन है उसमें टीएमसी दस हज़ार दो सौ बत्तीस सीटें जीती है और चार हज़ार सात सौ बारह सीटों में आएंगे। वहीं पे बीजेपी के जो कैंडिडेट हैं वो चौबीस सौ सीटें जीत चुके हैं, लगभग पंद्रह सौ में आएंगे।
नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं HDV News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। इस वक्त मौजूद हैं हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार अजय जी और हम इनसे जानना चाहेंगे कि जिस तरीके से पश्चिम बंगाल पंचायत चुनाव के दौरान लगातार हिंसा की जो तस्वीरें सामने आ रही हैं, इस बीच जो पश्चिम बंगाल के राज्यपाल ने Amit Shah से मुलाकात की है, तो क्या अब वो वक्त आ गया है जब पश्चिम बंगाल में राष्ट्रपति शासन लागू कर देना चाहिए, या फिर जो ममता बनर्जी हैं उनके हाथों में अब बंगाल की जो शासन व्यवस्था है, कानून व्यवस्था है, वो संभाले नहीं संभल रही है। तो अजय जी, स्वागत है आपका। क्या कहेंगे आप सबसे पहले जो पश्चिम बंगाल में इस वक्त पंचायत चुनाव के दौरान हिंसा देखी जा रही है, लगातार वहां पर बम फोड़े जा रहे हैं, लोगों की निर्मम तरीके से हत्याएं की जा रही है, यहाँ पर औरतों के साथ और आदमियों के साथ समान तरीके का रवैया अपनाया जा रहा है, क्या कहेंगे?
देखिए, बहुत बड़ी स्थिति है, ये स्थिति है कि वहाँ पे बीजेपी एजेंट के कपड़े फाड़े गए हैं, तमाम महिलाओं से बदतमीजी हो रही है। दूसरी ये है कि वहाँ पे काफ़ी लोग मरे हैं और काफ़ी लोग घायल हुए हैं। लगभग चार दर्जन लोग के मरने की वो हो रही है, हालांकि लगभग चालीस लोगों की पुष्टि हो गई है, परंतु वहाँ पे और जो तमाम दलों के लीडर्स हैं वो भी मान रहे हैं कि चार पचास से ऊपर आंकड़ा है मरने वालों। कई लोगों की बॉडी नहीं मिली, कई लोग गायब हैं, कई लोग जो लोग गायब हैं उनको वहाँ की स्थानीय पुलिस और टीएमसी नहीं मान रही। टीएमसी खुल करके टीएमसी कार्यकर्ता वहाँ गुंडागर्दी कर रहे हैं। चूँकि अधिकतर लोग मरे बम और गोलियों से हैं, इसलिए ऐसी परिस्थिति में राज्यपाल का दायित्व है कि राज्यपाल सरकार को टर्मिनेट करने के लिए इमीडिएटली कहें। दूसरी आपको बताना बहुत दुर्भाग्य की बात है, पूरे देश में लगभग हर राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू हुआ।
कश्मीर जैसे विवादास्पद जगह पे कई बार लागू हुआ, कांग्रेस ने भी लागू किया, बीजेपी ने भी लागू किया, सभी दलों ने किया। और तमाम तमिलनाडु में गवर्नमेंट गए वो हुआ तो राष्ट्रपति शासन सभी जगह हुआ। बंगाल के 50 साल के इतिहास में केंद्र की हिम्मत नहीं हुई, ये केंद्र के लिए भी एक प्रश्न चिन्ह है। ये कांग्रेस ने भी गलती की थी, जिसमें कांग्रेस ने खुद ये बात को महसूस किया था। एक बार इंदिरा गांधी ने भी कहा था मेरी गलती रही बंगाल के लिए, और उसका वजह रही वहाँ पे लूटपाट हुई, वहाँ पे बिरला जैसे कई पूंजीपति घराने वहाँ से, आ, से बाहर आ गए थे। तब आप समझ लीजिए उस समय किसी तरह से स्थिति मेंटेन की गई थी। यही पोजीशन हुई वहाँ टाटा वगैरह को। वो बाद में ममता बनर्जी ने भी इस बात के लिए हल्का सा दुख प्रकट किया कि टाटा के जाने से वहाँ इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं
अच्छा, लेकिन वर्तमान समय की बात करें, जिस तरीके से चुनाव की घोषणा हुई है, पिछले एक महीने से जो हत्या का सिलसिला है वो लगातार जारी है, तो ऐसे में जो मुलाकात हुई है राज्यपाल की गृह मंत्री के साथ, तो क्या लगता है कि इस बार बंगाल में राष्ट्रपति शासन लागू होगा?
होना चाहिए, चूँकि संवैधानिक व्यवस्था है, राज्यपाल का दायित्व है संवैधानिक व्यवस्थाओं का पालन करना। वहाँ पे असंवैधानिक तरीके से काल हो रहा, तो राज्यपाल का दायित्व है तुरंत वो केंद्र सरकार को कहें, गृह विभाग इस पर विचार करे, प्रेसिडेंट के पास जाए और प्रेसिडेंट उसको। दूसरी बात, सुप्रीम कोर्ट को भी एक हमारा वो है कि ऑनरेबल चीफ जस्टिस को भी और हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को भी इस पर विचार करना चाहिए और इस पर कुछ कहना चाहिए। इसके अलावा ये है कि मेन वजह यह है कि जो लोग पहले कर रहे थे पचास साल से वहाँ पे खूनी हिंसा का दौर चल रहा, सियासती उसमें हर एक उसमें खून की होली खेली जाती, जितना पूरे मतलब जितने जितने भी अपने लोकतंत्र की एक तरफ हमारा देश लोकतांत्रिक है, परंतु बंगाल में आकर के लोकतंत्र की हत्या हो रही है। तो डेमोक्रेसी की रक्षा करना ये हमारा वो दायित्व है। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के आर्टिकल नाइनटीन वन ए का वहाँ खुलेआम उल्लंघन हो रहा है। और उसमें आपको सबसे बड़ी बात बता रहे हैं, जो तृणमूल के सांसद हैं, दूसरे उनके एक सांसद और सौगात राय, दूसरा उनके एक मुस्लिम बहुत बड़े नेता ने टीएमसी के कहा है कि हम बंगाली हैं, एक बंगाली होने के नाते हमारा सर शर्म से झुक जाता है। इस सौगात राय ने भी कहा, उनके एक सांसद ने भी कहा, दैनिक जागरण ने अपने फ्रंट न्यूज़ में लगाया है, आज सुबह तमाम पेपरों ने लगाया। मतलब उनके सांसद, उनके वरिष्ठ लीडर कहना है सौगात राय जैसे लोग कि ये शर्म की बात है, हमारा सर शर्म से झुक जाता है। तो ऐसे समय पे वास्तव में लगा देने जो लोग वहाँ उपद्रव करते थे, ममता बनर्जी जिनको चिन्हित करती थी, ममता बनर्जी खुद कहती थी कि वहाँ पर मतपत्र और स्याही बिगाड़ने वाली वो और साथ में लोग आलू ले करके जाते हैं, वही लोग आज ममता बनर्जी के सबसे खास हो गए। अब वो आगे बढ़ बढ़ करके बम चला रहे हैं, गोलियां चला रहे हैं, जगह जगह वहाँ मारपीट हो रही है। और आपको बताना स्थिति ये है कि यहाँ से बंदा डायमंड हार्बर में जम के बम चले, अब भी बम चल रहे हैं। ये पोजीशन।
नीतीश कुमार, Rahul गांधी और तेजस्वी यादव, राबड़ी देवी और कोई भी नहीं बोल रहा है।
अच्छा, Rahul गांधी का आपने जिक्र किया तो अभी हाल ही में वो मणिपुर गए थे और वो बार-बार कह रहे थे कि मैं मोहब्बत की दुकान खोलने के लिए गया हूँ, बहुत ज़्यादा नफरत है, तो आखिर वो बंगाल पे कुछ क्यों नहीं बोल रहे हैं? एक बार बंगाल का दौरा करने के लिए क्यों नहीं जा रहे हैं? या फिर ममता बनर्जी जिस तरीके से शासन कर रही हैं उसको लेकर के कोई भी टिप्पणी क्यों नहीं कर रही हैं, जबकि उनके जो सांसद है अधीर रंजन चौधरी लगातार सवाल उठा रहे हैं, ममता सरकार पर हमला कर रहे हैं कि हमारे जो कार्यकर्ता हैं, नेता हैं, उनकी हत्या की गई है, उन्हें घायल किया गया है।
उसके कनेक्शन कट गए हैं और हकीकत है कि ममता बनर्जी को Rahul गांधी वगैरह सबका हमेशा समर्थन रहा, इस समय भी समर्थन है। ये लोग कुछ नहीं बोल रहे हैं, जबकि कांग्रेस का जो कार्यकर्ता है, जो अधीर रंजन जी को मानता है, वो वहाँ जुटा हुआ है और अधीर रंजन की बात नहीं सुनी जा रही है। इसके अलावा आपको बता रहे हैं, स्थितियाँ इतनी बुरी हैं कि वहाँ पे शमशेरगंज में टीएमसी के एमएलए अमीरुल ने इस्लाम अमीरुल इस्लाम ने वहाँ पे ज़बरदस्त बेईमानी कराई। जब आरोप लगा तो उन्होंने पुलिस को भी धक्का दिया, तो पुलिस से भी धक्का मुक्की हुई और खुलेआम वहाँ पे बेईमानी कराई। उसके अलावा बीजेपी महिला एजेंट को किया गया, राष्ट्रपति को वहाँ पे तुरंत या राष्ट्रपति शासन के लिए वो करना चाहिए और राष्ट्रपति को खुद भी इस पर इसमें दखल देनी चाहिए। कई जगह राष्ट्रपति ने खुद भी संज्ञान में लिया है, जैसे कश्मीर वाले मामले में गुलशाह के समय राष्ट्रपति ने खुद स, स, उसमें लिया था। दूसरी वहाँ पे शिकाम इंजीनियरिंग कॉलेज में वहाँ पर जो है वहाँ पर एंट्री नहीं करने दिए, उनके एजेंटों को भगा दिया और दूसरे कार्यकर्ता टीएमसी के कार्यकर्ता वहाँ अंदर घुस गए। सुरक्षा बलों पे उन्होंने हमला किया, सुरक्षा बलों ने जब लाठीचार्ज किया तो दूसरी तरफ से वो भाग गए। इसके अलावा बहरामपुर गर्ल्स कॉलेज में भी वहाँ पर भी टीएमसी कार्यकर्ताओं ने जम करके उत्पात किया है, वहाँ पे जाके कब्जा कर लिया और जहाँ जहाँ दूसरी पार्टी जीत रही बीजेपी वहाँ पे लोग बवाल कर ले रहे हैं, कहीं स्याही फेंक रहे हैं, कहीं वो फेंक रहे हैं पानी।
अच्छा, अब मतगणना के दौरान जो हिंसा हो रही है, जो हंगामा हो रहा है, उसका जिक्र कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर मैं ये जानना चाहूँगी कि क्या इतने साल के बावजूद 2018 में पंचायत चुनाव हुए थे, तो इतने साल का हम रिकॉर्ड देखें तो क्या बीजेपी की जो स्थिति है पश्चिम बंगाल में पिछले बार की तुलना कितनी ज़्यादा मजबूत हुई है, और अगर मजबूत हुई है बीजेपी की स्थिति तो ये आने वाले लोकसभा चुनाव के लिए कितना ज़्यादा प्रभावशाली होगा?
देखिए, ऐसा है कि टीएमसी का एक्चुअली में लगातार चूँकि तीन बार हो गया तो उनके खिलाफ माहौल है और उनके खिलाफ वोट है। दूसरा क्या है, इनका जो आंकड़ा था अठारह इनके थे और बाईस सांसद उनके थे, चार का ही अंतर था। जबकि उस समय खूब बम चले थे, टीएमसी की वहाँ पे फुलटास गुंडेगर्दी थी।
और उसके बल पे अब इनका आधार भी कम हो गया, इनका विरोध बहुत ज़्यादा ममता बनर्जी का व्यक्तिगत बढ़ गया है। उनके भाई की भी इमेज उतनी नहीं रह गई, ममता बनर्जी की इमेज नहीं रही। पहले बीजेपी के एक दो एमएलए थे, अब चूँकि पिछहत्तर एमएलए लगातार हर जगह बीजेपी का कार्यकर्ता संघर्ष कर रहा, मार खा रहा, जो भी हर जगह विरोध करता है वही सत्ता पक्ष में आता है। वह निश्चित तौर पे मैं आपको बतला रहा हूँ, जो लोकसभा चुनाव होंगे उसमें बुरी तरह से ये हारेंगी। और उस और आपको बताना है इसकी मेन चीज़ एन आई एन आई ए जांच होनी चाहिए। तमाम मामलों में ममता बनर्जी उनके भतीजे फंसे हुए हैं, उसमें आपको बताना है निश्चित तौर पे लोग इन्वॉल्व पाए जाएंगे और माहौल बिगड़ेगा। देखिए पोजीशन ये है, तिहत्तर हज़ार आठ सौ सत्तासी सीट जो हैं, दो लाख से ज़्यादा उम्मीदवार खड़े थे, जिसमें अभी की करंट जो पोजीशन है उसमें टीएमसी दस हज़ार दो सौ बत्तीस सीटें जीती है और चार हज़ार सात सौ बारह सीटों में आएंगे। वहीं पे बीजेपी के जो कैंडिडेट हैं वो चौबीस सौ सीटें जीत चुके हैं, लगभग पंद्रह सौ में आएंगे। इसके अलावा जो सबसे मेन बात आ रही है, जहाँ जहाँ टीएमसी जीत रही बेईमानी से, वहाँ पे बीजेपी जो है नेक टू नेक शुरू में फाइट कर रही है लगातार, first round, second round, third round, fourth round, last में टीएमसी जीत रही है। वो टेक्निकल वोटिंग है, किस तरह से जीत रही है। वहाँ पे जो अधिकारी भी हैं वो उन्हीं को प्रमाण पत्र दे रहे हैं। वहाँ का माहौल पूरा पूरा सब टीएमसी अपने उसमें है और काउंटिंग में भी वो प्रभाव डाल रहे हैं। तो आप समझ लीजिए इतनी सीटें जीत जाना बीजेपी की बहुत बड़ी बात है। वहीं कांग्रेस की पोजीशन इतनी ब-, ब-, डल हो गई है कि कांग्रेस 500 वा-, वार्ड अब, में अभी तक 500 इनके प्रतिनिधि जीत पाए हैं, लगभग 215 में ये लीड कर रहे हैं। तो इससे साफ है कि बुरी तरह से आपको एक चीज़ और बता दें, उनके कार्यकर्ता आधी रात से मतलब वहाँ के लोग भाग रहे हैं, कुछ उड़ीसा की सीमा की ओर भाग रहे हैं, कुछ बिहार की सीमा, बहुत लोग वहाँ जा रहे हैं आसाम, और आसाम में उधर के लोग भागते हुए लोगों को चाय पानी नाश्ता दे रहे हैं। एक सौ तैंतीस लोग अधिकृत रात को वहाँ गए थे, तो हेमंत बिस्वा शर्मा जी ने वहाँ पर, और अधिकतर लोग घायल हैं, अधिकतर पिटे हुए लोग हैं और बुरी तरह से पीटे। वेस्ट बंगाल में फालीमारी में भी टीएमसी ने स्याही फेंकी है। दूसरी हुगली में, धनकियाली में वहाँ के बीजेपी के एजेंटों को सबको बाहर कर दिया। पूरे हुगली में कई ज़िलों में ऐसा हुआ कि बीजेपी के एजेंटों को पहले आते ही टीएमसी के गुंडों ने बाहर किया है। और उसका वास्तव में कहना चाहिए, नहीं कहना चाहिए, एक प्रकार से बुआ भतीजा तोला मोल, कंपनी हटाओ बंगाल बचाओ।
फिलहाल अजय जी ने पूरे बंगाल के प्रकरण को लेकर के विस्तार से चर्चा की है, लेकिन अगर हम खासकर बीजेपी और टीएमसी के बीच जो टक्कर मानी जा रही है उसकी बात करें तो जहां 2018 में बीजेपी का वोटिंग परसेंटेज 19% था, तो वहीं अब जाकर के 37% हो गया है। और ये जो बढ़ा हुआ आंकड़ा है, बढ़ा हुआ प्रतिशत है, वो साफ तौर से ये दर्शाता है कि आज बंगाल में बीजेपी की जो स्थिति है काफ़ी ज़्यादा मजबूत हो गई है। फिलहाल आगे की और भी अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस न्यूज़ को लेकर के आपकी जो भी राय हो हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं।